अस्सलाम वालेकुम novels library में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद। हमारी आज की novel cousin marriage based novel है और Love Marriage based Novel है। दोनों कज़िन्स की आपस में बहुत ही खूबसूरत नोक-झोंक दिखाई गई है और अच्छी नॉवल है। मैंने पूरी रीड नहीं की हूँ, थोड़ी सी रीड करके देखी, अच्छी लगी, इसीलिए शॉर्ट सी है और अच्छी है, इसलिए रीड की हूँ। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस नावल को एंजॉय करेंगे और नावल सुनने के बाद, रीड करने के बाद अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करेंगे। बढ़ते हैं नावल की जानिब। हाजिम, हाजिम उठ जाओ बेटा, देखो आठ बज गए हैं। हाजिम जो इतनी देर से अपने बेड के पास खड़ी अम्मी की आवाज़ों पर हिलकर भी नहीं दे रहा था, वो टाइम का सुनकर बिजली की तेज़ी से उठा। अम्मी मैंने आपको बोला था कि मुझे सात बजे उठाएगा। वो चेहरे पर परेशानी सजाए नाराज़गी से बोला, जबकि अम्मी उसकी बात का जवाब दिए बगैर मुस्कुराते हुए कमरे से चली गई। हाजिम ने उठकर साइड टेबल पर पड़े सेल फ़ोन को उठाकर टाइम देखा तो छः बजकर पैंतीस मिनट हो रहे थे। उसे एकदम अपनी अम्मी पर ढेरों प्यार आया। खैर, वो अपनी आंखें मसलता मुस्कुराते उठा और हंस आदत नहाने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। वो हाथ में एक अंदाज से अपना सेलफोन पकड़े सीढ़ियों से नीचे उतरा और नाश्ते की मेज़ की तरफ बढ़ा। सामने बैठी आयला को देखकर अच्छे भले मूड का सत्यानाश हो गया। दूसरी तरफ के हालात भी कुछ ऐसे थे। आयला ने इंतहाई नागवारी से एक नज़र उसकी तरफ देखा और फिर से नाश्ता करने में मशगूल हो गई। हाजिम ने भी उसका रवैया उसको लौटाते हुए नाश्ता शुरू किया। कोई दूसरी लड़की होती तो ज़रूर इस डार्क ब्राउन कलर के घने बालों वाले लड़के पर फिदा हो जाती। ऊपर से उसकी रंगत में आता हल्का सा सांवलापन, हल्की हल्की दाढ़ी, खड़ी हुई नाक और बालों की हमरंग छोटी छोटी आंखें मुकाबिल का चैन और करार छीनने के लिए काफ़ी थी। लेकिन आयला सज्जाद पर तो जैसे हाजिम शहजाद की शख्सियत का ज़र्रा बराबर भी असर नहीं होता था। वो नाश्ते के बाद किचन मौजूद अम्मी को अल्लाह हाफिज़ कहने गया और कहते इंतहाई अचलत में किचन से बाहर जाने लगा कि अम्मी ने आवाज़ देकर उसे रोका। जी अम्मी, कोई काम था? हाजिम ने नरमी से पूछा। वो हमेशा से ऐसा ही था, अपनी अम्मी का हद से ज़्यादा फर्माबरदार। हाँ बेटा, वो आयला को यूनिवर्सिटी छोड़ा, तुम्हारे ताया हम पर बच्ची की जिम्मेदारी छोड़ कर गए हैं, अब अच्छा नहीं लगता कि वो बसों में ख्वार होती फिरे। जी अम्मी, वो इंतहाई सादतमंदी से बोला, लेकिन उसका दिल बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था कि वो उसे अपने साथ लेकर जाए। बकौल हाजिम, आयला एक बददिमाग लड़की है जिससे बात करने से बेहतर है कि इंसान अपना सर दीवार में मार ले। पर बेचारा अम्मी की हुक्म अदोली तो नहीं कर सकता था ना। वो बाहर कार पोर्च की तरफ बढ़ा तो आयला वहीं कार के पास खड़ी थी। हाजिम की नागवारी मज़ीद बढ़ी, मगर उसने कुछ कहे बगैर कार अनलॉक की तो आयला मुंह बिगाड़ती फ्रंट सीट पर बैठ गई। हाजिम मज़ीद तलमला गया। उसे रह रहकर आयला की कल वाली हरकत याद आ रही थी, जिसे सोच कर उसका गुस्सा मज़ीद बढ़ गया। मगर फिर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए उसने अपनी ड्राइविंग सीट संभाल ली और कार स्टार्ट की।
हाजिम कल रात जब घर आया तो खिलाफ मामूल आयला जाग रही थी और गालिबन उसका ही इंतज़ार कर रही थी। आयला उसकी तरफ बढ़ी। इससे पहले कि कुछ कहता भी वो हैरान होने वाला था कि आयला बोल पड़ी, खाना खाओगे? ज़रूर, हाजिम ने खुश दिली से कहा। वो आयला के मुंह के बिगड़े जाविये देख कर मज़े ले रहा था। अच्छा फिर जाओ, मुंह हाथ धो लो, फ्रेश हो जाओ, मैं खाना गर्म करती हूँ, उसने कोफ्त वाले लहजे में जवाब दिया। जबकि हाजिम ओके कहता अपने रूम की तरफ बढ़ गया। वो जानता था कि अम्मी ने ही उसको कहा होगा कि क्योंकि आज उसकी अम्मी की तबीयत सुबह ही से कुछ ख़राब थी, सो वो अंदाज़ा कर सकता था कि अब वो जल्दी सो गई होगी। इंतहाई सुस्त रफ्तारी से खाना गर्म करने लगी। फिर कबर्ड से प्लेट्स निकाल कर वो टेबल पर सेट कर रही थी। हाजिम का कोई भी काम करके उसे कभी भी कोई खुशी नहीं हुई, बल्कि वो तो उल्टा उसके कामों से चिढ़ जाती थी। अभी वो ये सब करते सोच रही थी, भूखा कहीं का क्या था जो आज का खाना स्किप कर देता। ख्वाह मख्वाह दो घंटे से जगाया हुआ है मुझे, मोटा कहीं का, हर वक्त खाने की पड़ी रहती है इसे। हालांकि वो कहीं से भी मोटा नहीं था, बल्कि अच्छा खासा हैंडसम लड़का था। इतना खाने का शौक़ था तो जल्दी आ जाता या फिर बाहर से खाकर आता। अगर वो बाहर से खाकर आता तो आयला साहिबा को अपना इंतज़ार ज़ाया जाने का दुख अलहदा होता। वो खाना टेबल पर लगा चुकी थी कि हाजिम पीछे से एकदम आया। आयला बुरी तरह चौंक गई थी। उसने बर वक्त अपनी चीख का गला घोंटा जो कि उसके इस तरह चौंकने पर मुंह से निकलने वाली थी। साथ ही एक कहर आलूद नज़र उस पर, उस बदतमीज़ पे सिर्फ आयला का ख्याल था। इंसान पर डाली और खामोशी से एक कुर्सी खींचकर वहीं बैठ गई, वरना आयला की चची जान यानी हाजिम की अम्मी और शहजाद चचा ने आकर हाजिम की खूब खबर लेनी थी। ऐसा नहीं था कि वो उसे बचाना चाहती थी, बल्कि अपने प्यारे चचा चची के आराम में मुखल होना उसे पसंद नहीं था। हाजिम भी उसके सामने कुर्सी खींचकर बैठ गया। आज उसका मूड काफ़ी अच्छा था क्योंकि आज उसकी एक बहुत मशहूर शूज़ ब्रांड की तरफ बहुत बड़ा ऑर्डर मिला था और आगे चार साल तक के लिए उस ब्रांड से ऑर्डर्स मिलने का कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हुआ था। इस काम के लिए वो बहुत अरसे से कोशिश और मेहनत कर रहा था और बिलाखिर आज ये हो चुका था। हाजिम के वालिद के शहर में एक मामूली सी शूज़ मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री थी, जिसे हाजिम ने डिज़ाइनिंग शूज़ में ग्रेजुएट करने के बाद दो साल पहले संभाला था और अब उनके इस बिज़नेस की तरक्की देखने लायक थी। ये सब उसके काम से मोहब्बत और मेहनत की वजह से हुआ था। अब उसने फैक्ट्री की कुछ रिकंस्ट्रक्शन भी करवाई थी, अपने लिए इंतहाई खूबसूरत नया ऑफिस भी बनवाया और फैक्ट्री की बिल्डिंग अंदर बाहर से ऐसी थी कि काम करने वाले को काम करने का मज़ा आ जाता। इन दो सालों में उसकी फैमिली अपर मिडिल क्लास से एलिट क्लास में मुंतकिल होना सिर्फ और सिर्फ हाजिम की कमाल सलाहियतों के इस्तेमाल का नतीजा था।
हाजिम खाना खाना शुरू कर चुका था। शायद उसे माहौल का सुकून गवारा नहीं था, इसलिए आयला के साथ हम कलाम हुआ। मुझे तो चलो अपने घर आने में देर हो गई, इसलिए खाना नहीं खा सका, मगर तुम बताओ कि अब तक भूखी क्यों बैठी थी? हाय अल्लाह, कहीं मेरे इंतज़ार में तो नहीं जिसे बीवियाँ शोहर होकर करती। उफ़, हाजिम ने शर्माने की बहुत बुरी प्लस भूंडी एक्टिंग करते हुए कहा। आयला को उसकी आखिरी बात सुनकर एकदम खांसी आई थी। गालिबन निवाला उसके गले में अटक गया। उसकी आंखें सुर्ख हो गई। उसने पानी के गिलास की तरफ हाथ बढ़ाया तो हाजिम ने जल्दी से उससे पहले ही गिलास पकड़ लिया। अब आयला को शदीद गुस्सा आ रहा था। इसका चेहरा गुस्से में लाल टमाटर हो गया था। हाजिम ये सब बड़े मज़े ले रहा था। हाजिम मुझे पानी दो। वो खांसी की वजह से बस इतना ही कह पाई। उसकी आवाज़ भी बमुश्किल फंस कर निकल रही थी, जबकि हाजिम ये सोचे समझे बगैर कि उसकी इस हरकत का अंजाम किस कदर संगीन हो सकता है, अपनी ज़िद पर अड़ा रहा और गिलास उसके हवाले ना किया। आयला उसकी हरकत पर मज़ीद तलमला गई। अब उसका तेज़ दिमाग फौरी इंतकाम की तदाबीर करने लगा और उसने फ़ौरन अपने जहन में आने वाले पहले इंतकामी आइडिया को अमली जामा पहनाया। उसने सरहद से अपनी सालन से भरी प्लेट हाजिम के आगे पड़े छोटे से कांच के खूबसूरत बाउल में मौजूद मेवों और जेली से भरे लजीज कस्टर्ड वनीला पर उलट दी। हाजिम ने गहरे सदमे से कस्टर्ड की तरफ देखा जो कि अब न जाने क्या बन गया था। वनीला कस्टर्ड हाजिम का फेवरेट डिजर्ट था। सिर्फ उसे पता था कि आज ये खाने का उसका किस कद्र दिल था, पर अब पछतावे का क्या फ़ायदा। आयला अब छोटे छोटे घूंट भर कर सुकून से पानी पी रही थी और साथ में अपनी कहर बरसाती गुस्सैली नज़रों से उसे घूर रही थी। साथ में अपने कारनामे से हासिल होने वाले दिली सुकून के भी मज़े लूट रही थी। अब बोलो ज़रा, क्या बकवास कर रहे थे? ज़्यादा फूलने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, और अपनी ये थर्ड क्लास खुशफहमियाँ पालना बंद करो। आए बड़े हम्म मेरे पास बार बार खाना गर्म करने का वक्त नहीं था, इसलिए सोचा कि एक ही दफ़ा तुम्हारे साथ कर लूँगी। डिनर टाइम पर इसलिए नहीं खाया क्योंकि भूख नहीं थी। वो बाकायदा तफसील बता रही थी कि कहीं वो अकल से पैदल लड़का, ये भी ख़ास आयला की जहनी ईजाद थी। सच में ही वो अजीब खुशफहमियाँ ना पाल ले। ये कहकर वो रुकी नहीं, बल्कि आइडिया नंबर दो पर अमल करते हुए गिलास में पानी भरकर ज़ोर से हाजिम के मुंह पर पानी फेंका और अपने कमरे की तरफ भाग गई, जबकि हाजिम बेबसी और गुस्से की तस्वीर बना हक्का बक्का उसे ज़्यादा देख रहा था। और अब एक और नुकसान जो उसके हिस्से में आया था वो ये था कि उसे खुद ही बर्तन समेटने पड़े। वो किचन से बाहर निकला था कि उसे अम्मी आती दिखाई दी, जो गालिबन हाथ में खाली जग लिए पानी लेने के लिए किचन की तरफ आ रही थी। उसने रुककर उनसे दुआ सलाम की और सुबह जल्दी जगाने का बोल कर भाग गया कि कहीं वो उससे उसका ऊपर की तरफ से गीली टी शर्ट देखकर कोई सवाल ही ना पूछ ले। अब आयला और हाजिम साथ हो और आपस में चोंचे न लड़ाएं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आयला ने सॉन्ग प्ले किया क्योंकि उसे सॉन्ग सुने बगैर ट्रैवलिंग में मज़ा नहीं आता, और यहाँ हाजिम वैसे तो चलो कभी कभार सुन भी लेता होगा, लेकिन आयला के साथ होने पर उसे सॉन्ग जहर लगते थे, क्योंकि आयला को जो पसंद था वो भी हद से ज़्यादा। आयला ने जैसे सॉन्ग प्ले किया।
हाजिम ने वैसे ही ऑफ कर दिया। ऐसा तीन बारी हुआ। जाहिल इंसान, क्या मसला है, क्यों तंग कर रहे हो? अब अगर तुमने म्यूज़िक बंद करने की कोशिश की ना तो मैंने ऐसा हुलिया बिगाड़ना है कि अपनी आज वाली मीटिंग अटेंड करने के काबिल नहीं रहोगे। धमकी असर कर गई। हाजिम ने अपने हाथ एक बार फिर म्यूज़िक प्लेयर की तरफ बढ़ते हुए रोके। चेहरे पर सख्त बेजारी थी। अभी तक उसने अपना रात वाला बदला भी नहीं लिया था कि उसे एक और धमकी मिल गई। वो हमेशा बदला लेने के चक्कर में आयला के नए हमले का शिकार हो जाता। हाजिम बस सोच कर ही रह जाता। आयला अब सॉन्ग प्ले कर चुकी थी, जिसकी वजह से हाजिम इंतहाई बेजारी का शिकार था। सॉन्ग के लिरिकल कुछ यूँ थे, तू सफ़र मेरा है, तू ही मेरी मंजिल, तेरे बिना गुजारा ए दिल है मुश्किल, तू मेरा खुदा, तू ही दुआ मैं शामिल, तेरे बिना गुजारा ए दिल है मुश्किल, मुझे आजमाती है तेरी कमी, मेरी हर कमी को है तू लाज़मी, जुनून है मेरा बनूँ मैं तेरे काबिल, तेरे बिना गुजारा ए दिल है मुश्किल, ये रूह भी मेरी ये जिस्म भी मेरा, इतना मेरा नहीं जितना हुआ तेरा, तूने दिया है जो वो दर्द ही सही तुझसे मिला है तो इनाम है मेरा, मेरा आसमां ढूंढे तेरी ज़मीं, मेरी हर कमी को है तू लाज़मी। गाने के बोल दोनों पर अपना असर सबत कर रहे थे। कार में हाजिम के कलून की महक और खनकी में बदलते मौसम की एक खूबसूरत सुबह कार के अंदरूनी माहौल को सहरंगेज़ कर रही थी। इस इससे माहौल में फुसू और सहर पैदा होता और दोनों की दिल की धड़कनों का इर्तियाश मज़ीद बढ़ता और दोनों किसी नए सफ़र पर, यूँ कह ले कि मोहब्बत के सफ़र पर गामज़न होते। हाजिम ने Be Sakhta चेहरे पर जलाने वाली मुस्कुराहट सजाए अपने मुंह से ये बकवास फूटी, ओहो आयला मैडम, क्या सॉन्ग सिलेक्शन है आपकी। आप मुझे बता देती कि आप मुझसे इतना खूबसूरत इजहार मोहब्बत करना चाहती है, मैं कभी मुदाखलत ना करता। आयला का मुंह खुला का खुला रह गया। उसने फ़ौरन से पहले गाना बंद किया। ओए हाजिम के बच्चे, दिमाग तो सेट है तुम्हारा, ये क्या कल से बहकी बहकी बातें करे हो? आने दो मम्मा बाबा और फरहान भाई को उम्रे से, तुम्हारी तो अच्छी खासी क्लास लगवानी पड़ेगी। आयला की सारी फैमिली उम्रे पर गई थी। आयला अपने एग्ज़ाम्स की वजह से नहीं गई। उसकी फैमिली को गए अठारह दिन हो चुके थे और उसके एग्ज़ाम्स भी ख़त्म हो चुके थे। रोज़ाना उसकी friend Mahira pick and drop करने आती थी, लेकिन आज माहिरा ने किसी काम की वजह से यूनिवर्सिटी नहीं जा रही थी। सो आयला ने निदा चची यानी हाजिम की अम्मी को बता दिया था, इसलिए उसे हाजिम के साथ आना पड़ा और अब इस बददिमाग की उल्टी सीधी बातों को बर्दाश्त करना पड़ा था। एक लम्हे को उसने सोचा कि इससे अच्छा था कि मैं मेट्रो बस में चली जाती, मगर अब अफसोस का क्या फ़ायदा। सिलसिला कलाम वहीं से जोड़ा गया जहाँ से आयला ने तोड़ा था। क्या कह रही हो तुम, मेरी क्लास लगवाओगी? ध्यान से रहना कहीं तुम्हारी अपनी क्लास न लग जाए और कुछ अनएक्सपेक्टेड ट्रेजेडी ना हो जाए।
तुम्हारे साथ? हाजिम ने मानी खेज लहजे में एक नरम मुस्कुराहट आयला की तरफ उछालते हुए कहा। आयला का उसकी इन उल्टी सीधी बातों पर हैरान होना जायज़ था, क्योंकि हाजिम साहब खुद ही अपनी कहीं बातों पर हैरत ज़दा थे। ओह, तो तुम अब मुझे धमकी दोगे? आयला ने तंजिया लहजे में पूछा। आयला मैडम, मैं आपको धमकी दूंगा नहीं, बल्कि दे चुका हूँ, हाजिम ने आयला की परेशान होती शक्ल से महसूस होते हुए कहा। अब वाकई आयला को तशवीश हो रही थी कि न जाने वो क्या करने वाला है। अच्छा, ये सब छोड़ो, बस मुझे बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला कि आज मेरी मीटिंग है? उसने सादा लहजे में पूछा। वो तुम जिस तरह ड्रेसअप हुए हो, ऐसे किसी ख़ास मौके या मीटिंग वगैरह में ही होते हो? आयला ने गड़बड़ा कर जल्दी में जवाब दे दिया। हाजिम के चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट दौड़ गई। ओहो, तुम मुझे इतना ऑब्जर्व करती हो, हाय अल्लाह, मैं इतना इम्पोर्टेंट हूँ तुम्हारे लिए, उसने बड़े मज़े लेकर कहा। उसे अपने सब हिसाब बराबर होते नजर आए। आयला की बंद होती बोलती ने उसके अंदर तक खुशी फैला दी। वैसे तो वो कुछ नहीं कहना चाह रही थी, या यूँ कह ले कि उससे पहले वो कुछ कहती यूनिवर्सिटी का गेट सामने था। वो जल्दी से उतर कर गेट की तरफ बढ़ गई। हाजिम भी अपनी मीटिंग डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ा। साथ ही साथ आयला से सारे बदले लेने के एक आला किस्म के आइडिया पर गौर फिक्र भी कर रहा था। आखिर को आयला की बोलती बंद करवाने की ज़बरदस्त टेक्निक प्लस ट्रिक उसके हाथ आई थी। उसको तो आइडिया पर अमल होने के नतीजे में ही आयला की मुतवक्का हालत सोच सोच कर मज़ा आ रहा था। बस अब उसे ताया ताई के आने का इंतज़ार था। बस अब उसे आज वो जल्दी घर आ गया था। आखिरकार अपने आइडिया पर अमल भी तो करना था। वो खाना वाना खा कर पहले तो अपने रूम में रेस्ट की नीयत से बेड पर लेट गया। वो कुछ देर कैलूला करने की गर्ज से आंखें बंद किए लेटा तो आयला का चेहरा उसकी आंखों के सामने आ गया। अब वो आगे का लाहे अमल तैयार कर रहा था। सबसे पहले तो उसे अपने वालिदैन को राज़ी करना था, उसके बाद ताया ताई की रजामंदी हासिल करनी होगी। आयला को पता चलेगा तो इनकार के लिए खूब हंगामे और इमोशनल ब्लैकमेल का सहारा लेगी और हो सकता है उसका इनकार तस्लीम कर लिया जाए। लेकिन उसके इनकार के ख़िलाफ़ मुझे मेरे जिगरी यार फरहान और जवेरिया आपी के साथ मिलकर टीम बनानी होगी। जवेरिया आयला की बड़ी बहन, जिसकी एक साल पहले शादी उनकी ही कॉलोनी में रहने वाले एक रेस्टोरेंट के ओनर से हुई थी। वो तेज़ी से ख्याली पुलाव बनाने मगन था। एक और सोच जो उसके जहन में आई वो ये कि जल्दी से आयला से ज़बरदस्ती निकाह करके उसको खूब तंग करूँगा और अपने सारे बदले लूँगा, फिर बेचारी मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगी। ये सोचते हुए उसकी आंख लग गई और हाजिम साहब ने ख्वाब खरगोश के मज़े लूटने शुरू कर दिए। हाजिम उठा तो शाम हो गई थी। तकरीबन असर की नमाज का वक्त भी ख़त्म होने को था, इसलिए वो झट से उठा और वज़ू करने भागा और साथ ही सोच सोने से पहले सोची गई बातों को फिर से सोच कर मुस्कुराने लगा। वज़ू करके जल्दी से अपने ही रूम में जाए नमाज बिछा कर नमाज पढ़ने लगा। नमाज पढ़कर वो बाहर आया और अम्मी को ढूंढने ढूंढते ढूंढते बरामदे में आया। वहाँ अम्मी बरामदे में बिछे दीवान पर बैठी आयला को अपनी निगरानी में नमाज पढ़वा रही थी। हाजिम ने आकर अम्मी से सलाम दुआ की।
और अम्मी के पास बैठ गया। वो मामला समझ गया था क्योंकि उसे याद था कि उसकी ताई ने उसकी अम्मी को ख़ास अपनी आंखों के सामने आयला से नमाज़ पढ़वाने की तलकीन की थी, क्योंकि नमाज़ के मामले में वो बहुत सुस्त थी। ताई अम्मी की तलकीन व ताकीद याद करके उसके चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट दौड़ गई, जो सलाम फेरती आयला को देखकर मज़ीद गहरी हो गई। आयला ने उसकी तरफ देखने पर उसे अपने ऊपर ऐसे मुस्कुराता पाकर खा जाने वाली नज़रों से घूरा। हाजिम अम्मी की तरफ मुतवज्जह हुआ और बातें करने लगा। आयला दुआ मांग कर उठी और चाय नमाज लपेट कर अंदर की तरफ बढ़ने लगी कि हाजिम की आवाज़ पर वहीं ठहर गई। यार ज़रा मेरे लिए अच्छी सी चाय तो बना दो। हाजिम ने शरारत से उसे अपना हुक्म सुनाया। वो जानता था कि आयला को उसके काम करने का किस कदर जहर लगते हैं। आयला वहीं खड़ी नाक ऊपर चढ़ाती और मुंह के बिगड़े मुंह के जाविये बिगाड़ती कोफ्त ज़दा सी होकर उसे देख रही थी। मरियम शहजाद यानी हाजिम की अम्मी आयला की शक्ल देखकर उसकी बेजारी समझ गई थी। तभी अपनी जगह से उठती मुस्कुराते बोली, बेटा आयला को अभी अपनी असाइनमेंट बनानी है, वो पहले ही मसरूफ़ है, मैं तुम्हें चाय बना देती हूँ, तुम बच्ची को तंग मत करो। हाजिम ने वहीं से अम्मी को हाथ खींच कर बिठा लिया और कहने लगा कि नहीं अम्मी, आप क्यों बनाएंगी भला, इस अनाज के दुश्मन से भी हाथ पैर हिलवा लिया करें, और जिसे आप बच्ची कह रही है अगले महीने पूरे बाईस साल की हो जाएगी। अम्मी को उसकी बातें सुनकर और उन बातों के रिएक्शन में आयला की शक्ल देखकर हंसी आई। उन्होंने हाजिम को टोका भी, मगर वो तो और भी बहुत कुछ बोल रहा था जिसे सुनने के लिए आयला रुकी नहीं, बल्कि गुस्से में चाय बनाने पर पटकती अंदर भाग गई। अब हाजिम के बापा भी वहाँ आ गए जो गालिबन बाहर से चहलकदमी करके आए थे। हाजिम ने खड़े होकर उनको सलाम किया और फिर वापस बैठ गया। शहजाद साहब भी वहाँ लकड़ी से बने दीवान के सामने पड़ी उसी डिज़ाइन की दो कुर्सियों में से एक को ज़रा आगे खिसका कर बैठ गए। मौका अच्छा था। हाजिम ने फ़ौरन ही आयला से निकाह की ख्वाहिश का इजहार किया, जिसे सुनने पर हाजिम के वालिदैन के चेहरे पर खुशी साफ झलक रही थी, जिसका इजहार उन्होंने हाजिम की हाँ में हाँ मिलाकर किया। उन्हें हाजिम के फैसले पर बहुत खुशी हुई क्योंकि वो खुद भी उसके मुतालिक यही सोच रहे थे। इतने में आयला तेज़ कदमों से चलती हुई हाजिम के लिए चाय ला रही थी। शहजाद चचा को देखकर उसने अपनी स्पीड को ब्रेक लगाई, उनको अदब से सलाम किया और हाजिम के हाथ में चाय का कप थमाने लगी। हाजिम समेत उसके अम्मी अबू भी आयला को देखकर मुस्कुरा रहे थे, जिन्हें देखकर आयला कुछ पजल हुई और फिर उनसे एक्सक्यूज़ करती अपने रूम में असाइनमेंट बनाने चली गई। चाचा चाची का रवैया उसे गैर मामूली लगा था, लेकिन उसने उसे महज वहम करार देकर इग्नोर कर दिया। जबकि मरियम बेगम तो आयला को अपनी बहू बनाने की खुशी में खूब चहक चहक कर बातें कर रही थी। वहीं हाजिम ने जब आयला की बनाई हुई चाय का पहला घूंट लिया तो बेसाख्ता वैसे का वैसा ही जल्दी से उठकर बरामदे के आगे बने लॉन में मौजूद क्यारी के अंदर थूका। इस चाय में बहुत सारा नमक, हल्की हल्की मिर्चों और चीनी का टेस्ट था। हाजिम को बेहद अफसोस हुआ कि उसने आखिर आयला को चाय का कहा ही क्यों। हाजिम की अम्मी ने भी आयला की हरकत समझ आने पर हाजिम की हालत देखकर भरपूर कहका लगाया, जिस पर हाजिम ने उनको खफगी से देखा और सारी चाय क्यारी में उंडेल कर हाथ में खाली कप लिए अंदर चला गया। आयला असाइनमेंट बनाकर फारिग हुई तो उसे याद आया कि कल तो माहिरा का बर्थडे है और उसे अपनी सहेली के लिए अच्छा खासा तोहफ़ा ख़रीदना था। अब मार्केट जाने के लिए उसे हाजिम की सर्विसेज चाहिए थी। उसे पूरा यकीन था कि वो उसकी कुछ देर पहले वाली हरकत पर हंसी खुशी तो ले जाने से रहा, बल्कि कभी उमकान थे कि उसे लेकर ही नहीं जाता। वो ये सोचते हुए बेड से उठी जहाँ वो बैठी असाइनमेंट बना रही थी और निदा चची, उनका पूरा नाम निदा मरियम था, जो शादी के बाद मरियम शहजाद हो गया, इसलिए अब कोई उन्हें निदा कहता तो कोई मरियम के कमरे की तरफ बढ़ गई। खूब जानती थी कि हाजिम से काम निकलवाना हो तो उसकी अम्मी के पास आना चाहिए। अब वो निदा चची को अपना सारा मसला बता चुकी थी, जिस पर उन्होंने एक भरपूर मुस्कुराहट आयला की तरफ उछालते हुए कहा, अच्छा बेटा, मैं जाकर देखती हूँ उसे, ले जाने का ले जाएगा वो तुम्हें। उन्होंने उसे इत्मीनान दिलाया और उठकर हाजिम के कमरे में जाने लगी। आयला भी उनके साथ कमरे से निकली। थोड़ी देर बाद वो अपने रूम में ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी अपने उन्नीस इंच की लंबाई वाले खूबसूरत बालों को सलीके से सेट करते पोनी टेल बना चुकी थी और ख़ुद पर एक भरपूर नज़र डालकर बेड से अपनी चादर उठाकर ओढ़ने लगी। उसने चादर ओढ़ कर फिर से आईना की तरफ रुख फेरा के दरवाज़ा नॉक हुआ। दरवाज़ा खोलने आई तो बाहर हाजिम था। वो इंतहाई खुश मिजाजी से उसे जल्दी रेडी होने का बोल रहा था। एक लम्हे को उसने गहराई से आयला के कुदरती हुस्न से भरपूर इंतहाई खूबसूरत चेहरे को देखा। आयला को उसकी हरकत ज़रा अजीब लगी कि उसे हाजिम के चेहरे पर चाय वाली बात पर गुस्से के कोई तासुरात नज़र नहीं आए जिनकी वो तवक्को कर रही थी। खैर वो सर झटकते वापस रूम में जाकर ड्रेसिंग टेबल से अपना क्लच उठाकर बाहर आई। हाजिम ने उसे देखकर मुस्कुराते इस्तफसार किया कि चले, जिस पर आयला ने असबात में सहलाया और उसके साथ चल दी। उनकी कार कॉलोनी से निकलकर अब मेन रोड पर थी। कार में छाई खामोशी को आयला ने तोड़ा कि तुम आजकल मुझ पर ज़्यादा मेहरबान हो रहे? नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। तुम्हें ऐसा क्यों लगा? हाजिम ने सादगी से पूछा। वो तुमने अभी तक मुझसे लड़ाई नहीं की ना मेरे मसाले वाली चाय पर। आयला ने काफ़ी देर ऑब्जर्व करने के बाद अपने दिमाग में उठने वाला सवाल आखिर पूछ ही लिया। मोहतरमा, अब तो मैं तुमसे अपने सारे बदले एक साथ और बड़े ज़बरदस्त तरीके से पूरे करूँगा, उसने शरारत से मुस्कुराते कहा। आयला ने नासमझी से उसकी तरफ देखा, फिर ख्याल के तहत इंतहाई राजदारी वाले अंदाज में उससे मजाक में सवाल किया कि कहीं तुम मुझे अपनी सचमुच की बीवी बनाकर बदले लेने का तो नहीं सोच रहे? हाजिम को हैरत का शदीद झटका लगा। तुम्हें कैसे पता चला? हाजिम हक्का बक्का होकर पूछ रहा था। आयला उछल कर रह गई। मतलब तुम सच में यही सोच रहे हो? उसने डबल हैरानी से पूछा। मतलब तुम तुक्के मार रही थी? अब हाजिम ने आयला की शक्ल के उड़ते रंग देखकर रिलैक्स होकर पूछा। आयला ने उसकी बात का जवाब दिए बगैर अफसोस भरे लहजे में सवाल किया, हाजिम तुम किस कदर घटिया आदमी हो। मुझ मासूम से मेरे नाकुर्दा गुनाहों का बदला लेने के लिए अब तुम निकाह जैसे मुकद्दस रिश्ते का इस्तेमाल करोगे? हाँ बिल्कुल, हाजिम ने ढिठाई से दांत निकालते हुए कहा। और तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि मैं निकाह के लिए राज़ी हो जाऊंगी और तुम कोई स्कीम लड़ा कर मसलन आपी, भैया, मामा और बाबा को उल्टी सीधी पट्टियाँ पढ़ा कर मुझसे ज़बरदस्ती निकाह करोगे?
और बाद में अपना चीप रोमांस झाड़ कर मुझे सताओगे, है ना? उसने पूरे यकीन से अपने अंदाज़े हाजिम के गोश गुजार किए। अब की बार रंग हाजिम के चेहरे से उड़े थे और वो सख्त हैरानी के आलम में बस इतना ही पूछ सका कि तुम्हें कैसे पता चला? मतलब तुम सच में सब करने वाले थे? आयला ने अफसोस भरे लहजे में सदमे से कहा, बट तुम्हें कैसे पता चला, बताओ ना। उसकी सुई अभी भी यहीं अटकी हुई थी। वो उसे हैरान होकर देख रहा था। उसे लगा वो उसकी सोचो सोचे पड़ने लगी है। तुम किस कदर घटिया इंसान हो, अभी तक तो मैं सिर्फ अंदाज़ा लगा रही थी। हाजिम उसकी बात सुनकर रिलैक्स हुआ। ओह, तो मोहतरमा के अंदाजे थे ये। हाजिम अब बिल्कुल नॉर्मल हुआ। वैसे तुम्हें शर्म नहीं आ रही अपने इस कदर घटिया इरादों पर? आयला ने तजस्सुस से हाजिम के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार ढूंढते हुए पूछा। शर्म भला किस बात की, निकाह करना कौन सी गलत बात है? हाजिम ने आयला का ठंडा नॉर्मल और गुस्से से पाक लहजा पाकर रिटाई का मुजाहरा करते हुए जवाब दिए बगैर उल्टा सवाल दागा। बेशक निकाह करना कोई गलत बात नहीं, पर तुम्हारा यूं घटिया इरादे बनाना और निकाह जैसे रिश्ते को इस्तेमाल करते हुए उनकी तकमील करना बेहद गलत बात है। आयला ने इंतहाई सीरियस होकर लेक्चर झाड़ा, जिससे हाजिम की अकल पर ज़रा बराबर भी असर नहीं हुआ। और एक बात मैं तुम्हें बता दूं कि ये तुम्हारी खुशफहमी है कि मैं या मेरे वालिदैन किसी भी सूरत तुम्हारे झांसे में आएंगे या मेरा तुमसे ज़बरदस्ती निकाह करेंगे। आयला बिल्कुल संजीदा थी। हाजिम के पास अब कहने को कुछ नहीं था। वो लोग मार्केट पहुंच गए थे। आयला ने गिफ्ट शॉप से माहिरा के लिए अच्छा सा तोहफ़ा लिया और मार्केट से अपने लिए भी कुछ चीज़ें खरीदी। हाजिम शॉपिंग के दौरान चुपचाप खामोशी से उसके साथ चलता रहा। वो लोग घर पहुंचे तो हाजिम अपना ख़राब मूड लिए सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जबकि आयला अपनी शॉपिंग दिखाने निदा चची के पास चली गई। वहाँ रूम में शहजाद चचा भी थे। आयला ने हंसी खुशी अपनी सारी शॉपिंग दिखाई और चचा चची से दाद भी वसूल की। साथ ही इसने अपनी और हाजिम की सारी गुफ्तगू मन वन चचा चची की गोश गुजार कर दी। मज़ीद कुछ बातें करके दोनों को अल्लाह हाफिज़ कहती उनके रूम से निकल गई। अब आयला ने भी तो हाजिम को सबक सिखाना था। वहाँ हाजिम अपने कमरे में लेटे अफसोस से मरा जा रहा था कि आखिर उसने आयला के मुतालिक ऐसा सोचा ही क्यों, और अगर सोच ही लिया था तो एतराफ़ की क्या ज़रूरत थी, आखिर को मुकर भी सकता था। फिर उसने सोचा चलो कोई नहीं, आयला का पीछा छोड़ देता हूँ, मुझे शादी तो करनी है, किसी और से कर लूँगा, भला मुझे लड़कियों की कोई कमी है। वैसे भी आयला जैसी छैती और चंडाल लड़की के साथ मैं सारी ज़िंदगी कैसे गुजारता। अच्छा ही हुआ जो उसे सब पता चल गया। ये सब सोचते सोचते दिल के किसी कोने से आती आवाज़ों ने उसे हैरान कर दिया। उसे महसूस हुआ कि जैसे किसी ने उसका दिल निकाल कर उसके सामने खड़ा कर दिया हो और उसे चीख चीख कर बता रहा हो कि हाँ, खूब कही तुमने मियाँ कि किसी और से शादी कर लोगे। अपने आप से पूछो कि क्या तुम उसके बगैर सुकून से रह सकोगे? जब तक दिन में उसे चार दफ़ा देख ना लो तो तुम्हारा दिन नहीं गुजरता। जब तक उससे लड़ाई ना कर लो या उसकी किसी शरारत का निशाना नहीं बनते तो तुम्हें चैन नहीं मिलता। चौबीस घंटे उसकी किसी हरकत का बदला लेने की स्कीम सोचने के बहाने उसे सोचते रहते हो।
खुद से पूछो कि वो तुम्हारे लिए कितनी अहमियत रखती है। पसीने के नन्हे कतरे उसके माथे पर नमूदार होने लगे। खुद अपने आप पर हैरान था। आगाही का लम्हा आया और गुजर गया। उस पर उसके दिल में छुपी आयला के लिए बेपनाह मोहब्बत का राज आश्कार हुआ। वो अब तड़प कर रह गया था कि अनजाने में वो आयला के लिए बहुत कुछ बुरा सोच चुका था और उसे आयला को जल्द अज जल्द मनाना था। वो उन लोगों में से नहीं था कि जो अपनी गलती का एहसास होने पर भी माफ़ी के लिए आगे ना बढ़े। अब उसने पक्का इरादा कर लिया था कि वो आयला को सुबह ही जाकर मनाएगा और उससे अपने किए की माफ़ी मांग कर बिल्कुल साफ़ नीयत से और मोहब्बत से निकाह के लिए मनाएगा। अगर वो फिर भी नहीं मानी तो एक मनफी सोच ने उसका दिल दहलाया, क्योंकि अब किसी भी किस्म की ज़बरदस्ती का तो सवाल ही नहीं पैदा होता था और आयला की खुशी के ख़िलाफ़ जाना भी अब उसके बस में नहीं था। वो ख़ुद पर अभी तक बहुत हैरान था कि कैसे चंद लम्हों में उसके दिल की दुनिया, उसके ख़यालात, सोच, तरजीहात सब कुछ बदल गया था, पर वो इस नए एहसासात के ज़ेर असर बेहद मसरूर भी था। खुद पर हैरत और ताज्जुब के बावजूद भी एक धीमी मुस्कुराहट उसके होंठों पर जम गई। दिल था कि अलग ही अंदाज में धड़कनों को दौड़ा रहा था और वो बेसाख्ता, बेतहाशा उसके मुतालिक खुशकुन ख़यालात में घिर गया और मुसलसल उसे सोचता चला गया। वो उसका उठना, बैठना, चलना, फिरना, बात करना और हर अंदाज़ एक नए तर्ज से याद कर रहा था। उसका चेहरा था कि हाजिम के तसव्वुरात पर चिपक के रह गया था। जो भी था, पर वो अब सोने के काबिल नहीं था। आयला ने बुरी तरह उसके हवासों पर कब्ज़ा कर लिया था। वहाँ आयला मैडम ने कमरे में दाखिल होती अपनी आपी को फ़ोन लगाया और हाजिम की अकल ठिकाने लगाने का प्लान बताया, जो वो कुछ देर पहले अपने चचा चची के साथ मिलकर बनाया था। और साथ ही उसके मुतालिक फरहान भाई को भी कॉल करके सारी बात बताई और साथ में उनसे प्लान पर अमल दरामद करने के लिए मम्मा बाबा को कन्विंस करने की रिक्वेस्ट भी की, जिसे उसके भाई ने बखुशी मान लिया। उसके बाद बारी थी प्लान के सबसे अहम हिस्से को अंजाम देने वाले मेंबर को एतमाद में लाने की। सो उसने फ़ौरन से पहले अपनी खाला के बेटे असफर को कॉल मिलाकर सारी बात बताई। वो उसका कज़िन होने के साथ साथ बचपन से ही उसका बहुत अच्छा दोस्त भी था। ये सब करके वो सुकून से सोने की तैयारी करने लगी। वो इस बात से अक्सर बेखबर थी कि हाजिम का करार और उसकी नींद वो बहुत अच्छे से अपनी तहवील में लेकर खुद आराम और सुकून से सोने लगी है। अगर वह हाजिम की मौजूदा हालत से बाखबर होती तो इस वक्त उसने लुडिया डालनी थी। हाजिम ने अल्लाह अल्लाह करके रात गुजारी। वह मुश्किल एक दो घंटे ही सोया होगा। सुबह खिलाफ मामूल जल्दी उठा और फजर की बाजमात नमाज भी अदा की, वरना अक्सर वो फजर की तो कज़ा नमाज ही पढ़ा करता था। वो नाश्ता करने आया तो पहली मर्तबा दांस्ता इधर उधर आयला की तलाश में नज़र दौड़ा रहा था कि आयला सीढ़ियों से उतरती हुई दिखाई दी। वो मरून कलर की कुर्ती, गोल्डन कलर के दुपट्टे और हमरंग कैपरी ज़ेबतन किए हाजिम के दिल के हालत से बेपरवाह उसकी धड़कनें मज़ीद तेज़ कर गई थी। इससे पहले कि अपने ऊपर तारी इस कैफियत से निकलता, आयला उस पर एक नाराज़ निगाह डालती किचन की तरफ बढ़ गई और अपनी चची को अल्लाह हाफिज़ कहती घर से बाहर निकल गई। हस्ब मामूल माहिरा अपने ड्राइवर के साथ गेट पर मौजूद थी। आयला ने कार में बैक सीट पर माहिरा के साथ बैठते हुए बर्थडे की ढेरों विशेष दी और साथ में अपने हाथ में मौजूद खूबसूरत सा तोहफ़ा उसे थमाया, जिस पर माहिरा ने उसे तह दिल से शुक्रिया कहा। वहाँ हाजिम की नज़रों में बार बार आयला के चेहरे का नाराज़ तासुर ठहर सा गया। वो बेदिली से नाश्ता करके उठा और बोझल कदमों से चलता ऑफिस जाने की तैयारी करने लगा। वो जब घर आया तो आयला घर पर नहीं थी। माहिरा ने अपने घर में अपने दोस्तों के लिए बर्थडे पार्टी अरेंज की थी और शायद इसी सिलसिले में आयला यूनिवर्सिटी से सीधा उसके साथ उसके ही घर चली गई थी। हाजिम ने इधर उधर अंदर बाहर उसे ढूंढा, जब कहीं नहीं दिखाई दी तो थक हार के आखिर अम्मी से पूछा। अम्मी ने बताया कि वो माहिरा के यहाँ गई है। उसे उनके लहजे में नाराज़गी महसूस हुई तो पूछा, अम्मी क्या आप नाराज़ हैं मुझसे? हाँ बेटा, ऐसा ही समझ लो, उन्होंने लग बगैर लगी लिपटी कहे सीधा सीधा जवाब दिया। लेकिन क्यों? उसने तड़प कर पूछा। क्योंकि वो बचपन से ही अपनी अम्मी के लिए बहुत हसास था और उनकी नाराज़गी बर्दाश्त करना तो उसके बस की में था ही नहीं। मुझे आयला ने कल तुम्हारी निकाह की ख्वाहिश के पीछे छुपी तुम्हारी नेक नीयतों के मुतालिक बताया। यकीन करो बेहद अफसोस हुआ मुझे वो सब सुनकर। मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम्हारी सोच इस हद तक गिर सकती है। हाजिम की अम्मी ने जी भर कर उसे शर्मिंदा किया और वह हकीकतन बहुत शर्मिंदा लग रहा था। वो अपनी अम्मी की बात सुनकर एक लम्हे की भी देर के बगैर बोला, अम्मी प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, वो तो मैंने गलती से वो सब कह दिया था। यकीन करें मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अपनी उस हरकत पर और मैं आयला से माफ़ी भी मांगना चाहता हूँ, पर प्लीज़ आप मुझसे ऐसे नाराज़ मत हो। उसने बहुत आजिज़ी से कहा। बेटा यकीनन तुम्हारी माफ़ी की असल हकदार तो आयला है, बहुत बुरी तरह दुखाया है तुमने उसका बच्ची का दिल। निदा ने उसे मज़ीद शर्मिंदा किया। जी अम्मी, मैं कह रहा हूँ कि ना उससे माफ़ी मांगूंगा। अच्छा चलें, अब मैं चलता हूँ, मुझे कुछ काम है। ये कहकर सीधा अपने रूम की तरफ बढ़ गया। आयला के वापस आने के बाद हाजिम ने उससे बात करने की कोशिश की तो उसने फ़ौरन उसकी कोई भी बात सुनने से इनकार कर दिया। अब हाजिम ज़बरदस्ती तो कुछ कर नहीं सकता था, सो चुपचाप अपने रूम की तरफ चल दिया। हाजिम दो दिन तक यूं ही उसके आगे पीछे फिरता रहा। फिर आयला ने भी उसे खास न डालने की कसम खा रखी थी। फिर हाजिम को किसी ज़रूरी मीटिंग और चंद एक ज़रूरी दूसरे कामों के सिलसिले में कुछ दिन के लिए आउट ऑफ सिटी जाना पड़ा। वहाँ जाकर भी आयला मुकम्मल तौर पर उसके ख़यालात का लाजमी हिस्सा बनी रही। वो उसे मनाने के मुख्तलिफ़ आइडियाज़ के मुतालिक भी बहुत कुछ सोचता रहा। जब हाजिम वापस आया तो उसकी ताया अपनी फैमिली समेत उम्रा करके घर वापस आ चुके थे, इसलिए घर में काफ़ी रौनक लगी थी। वो सब लोगों से मिलकर अपने रूम में आया। दोपहर का वक्त था। उसने खाना भी अपने रूम में ही मंगवा कर खाया और थकन उतारने के गर्ज से बेड पर लेट गया। आयला बदस्तूर उसके तसव्वुरात का हिस्सा बनी हुई थी। घर आने पर भी उसे आयला नज़र नहीं आई। शायद वो अपने रूम में थी।
उसके मुतालिक सोचते सोचते वो फिर से सो गया। अजीब मामला था कि कभी वो उसके जहन से ऐसे खेलती कि मिनटों में उसे नींद की वादियों में धकेल देती और कभी हाजिम के चाहने के बावजूद उसकी आंखों से नींद खींच लेती। वो शाम को उठा तो फ्रेश होकर बाहर आया। आयला के अलावा सब लॉन में बैठे शाम की चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। उसने भी सबको ज्वाइन किया। बातों के दौरान ही उसे अंदर से आयला आते हुए दिखाई दी। आयला सबको सलाम कहती फरहान के पास आई और अपने आने का मकसद बयान किया। भाई, मैंने असफर से बात कर ली, उनको मेरा अपनी पसंद से ब्राइडल ड्रेस लेने पर कोई एतराज़ नहीं, इसलिए आप मुझे अभी शॉपिंग पर ले चलें। फरहा जहाँ फरहान आयला की बात मानते हुए उसे जल्दी से शॉपिंग पर जाने के लिए तैयार होने का कह कर रहा था, वहीं हाजिम का हैरत के मारे आंखें झपकाना भी मुश्किल हो रहा था। आयला चहकती हुई अपना फ़ोन, चादर और पर्स उठाने अपने रूम की तरफ भागी। हाजिम ने बहुत मुश्किल से अपने शिद्दत से धड़कते दिल को संभालते हुए अपने लबों को जंबिश दी और अपने दिमाग में आता सवाल कर डाला, ये आयला ब्राइडल ड्रेस की क्या बात कर रही थी? किसकी शादी है? अरे बेटा, तुम्हें नहीं पता, आयला और असफर का निकाह अगले हफ्ते। लो, यहाँ सबकी तैयारी रूट पर और तुम्हें इल्म ही नहीं। फिर तो तुमने उसकी बात पक्की होने की मिठाई भी नहीं खाई होगी। सब्र करो, यहीं बैठे रहो, मैं अभी तुम्हारे लिए तुम्हारे फेवरेट गुलाब जामुन लाती हूँ। हाजिम की नायला ताई ने हाजिम के सवाल से बढ़कर उसके सारे जवाब एक ही सांस में दिए। हाजिम वहीं बैठे बैठे खुद को ख़त्म होता महसूस कर रहा था। उसकी पहली मोहब्बत उसके इजहार करने से पहले किसी और की होने जा रही थी। उसे अपना दम घुटता महसूस हुआ। उसे वो एक लम्हे की देर के बगैर अंदर की तरफ भागा। आयला अपने रूम से निकल ही रही थी कि हाजिम ने उसका रास्ता रोका। आयला, तुम इस निकाह के लिए इनकार कर दो, उसने बगैर तमहीद के अपना मुद्दा बयान किया। मेरे दिमाग पर चोट लगी है या मेरे चेहरे पर पागल लिखा नजर आ रहा है जो मैं फजूल में इतना अच्छा प्रपोजल रिजेक्ट कर दूं? आयला ने सुलग कर हाजिम के मुफ्त मशवरे को बेमोल करते हुए अपना जवाब दिया। आयला, मेरी बात सुनो, देखो मैंने कहा था ना कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तो तुम असफर के लिए राज़ी क्यों हुई? हाजिम उसकी मन्नत की। हम्म, शादी? तुम मुझसे शादी करना चाहते थे या अपने बदले पूरे करने के लिए ढोंग रचाने की कोशिश में थे? आयला ने तंज से भरपूर लहजे में उसको जताया। आयला, मैं अपने उन अल्फाजों के लिए तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। यकीन करो वो सिर्फ एक मजाक था। मैं सच में तुम्हें दिल से अपनाना चाहता हूँ। प्लीज़ क्या तुम मुझे मेरी गलती के लिए माफ़ नहीं कर सकती? हाजिम ने लजाजत भरे लहजे में आयला से माफ़ी की तकरीबन भीख ही मांगी थी। आयला को लगा कि अगर वो मज़ीद उसे सुनती रही तो रो देगी और फ़ौरन से पहले उसकी हर बात पर ईमान ले आएगी। हाजिम की आंखों में उसके अंदाज में मौजूद सच्चाई को वो महसूस कर सकती थी। उसके दिल की हालत भी अजीब हो रही थी, मगर उसने खुद को संभाला और हाजिम को अपने रास्ते से हटाकर बगैर कोई जवाब दिए वहाँ से निकल गई। हाजिम ने बेबसी से उसे जाते हुए देखा। वहाँ आयला का शॉपिंग के दौरान दिल ही नहीं लग रहा था, इसलिए उसे अच्छे से अच्छा ड्रेस भी पसंद नहीं आ रहा था। वो हाजिम को ऐसे परेशान करके खुश नहीं थी। जहाँ हाजिम उसके लिए दीवाना हुआ जा रहा था, वहीं वो भी उस पर दिल हारे बैठी थी। बस अपनी शादी को यादगार प्लस मज़ेदार बनाने के चक्कर में उसने हाजिम की हालत ख़राब की हुई थी। उसकी वो बदले वाली बात सुनकर उसे वाकई बुरा लगा था, लेकिन उसके लिए वो बात कोई अहमियत भी नहीं रखती थी। बाद में उसे हाजिम की मासूमियत भरी जिन्हें वो हाजिम के सामने घटिया करी थी सोचों पर प्यार भी आया जो उसने किसी पर ज़ाहिर नहीं होने दिया। उसे ये बात जानकर नहायत खुशी भी हुई थी कि हाजिम सच में उसकी हरकतों से बहुत तंग था और बेचारे ने उससे बचने का कितना मासूमाना सॉल्यूशन निकाला था। वो वैसे भी उसे जानबूझकर तंग करती थी और उसे नापसंद करने का ड्रामा करती थी, वरना हाजिम तो हमेशा से उसके दिल की सबसे ऊंची मसनद पर विराजमान था। वो वाकई अपनी हरकतों के ज़रिए उसकी सोचों का वाहिद मरकज़ बनना चाहती थी ताकि वो कभी किसी दूसरी लड़की के मुतालिक सोच ही ना सके और उसमें वो सौ फ़ीसद कामयाब रही थी। वो चाहती तो बहुत पहले ही अपनी मोहब्बत का इजहार हाजिम से कर सकती थी और अपनी तरफ मायल भी कर सकती थी, क्योंकि ये सब उस जैसी खूबसूरत और कॉन्फिडेंट लड़की के लिए मुश्किल ना था। मगर फिर भी उसे अपनी किस्मत और अपनी मोहब्बत पर भरोसा था कि हाजिम एक न एक दिन खुद से ही उससे मोहब्बत करने लगेगा और उसका ये कामिल यकीन ही था जिसने पलों में हाजिम के जज्बात को एक नया रंग दिया था। उसे एक आउटलेट से दूसरी आउटलेट और एक बुटीक से दूसरी बुटीक फिरते दो घंटे हो चुके थे। फिर उसे कोई ड्रेस ही पसंद नहीं आ रहा था। फरहान भी अच्छा खासा तप चुका था और साथ ही में आयला पर गुस्सा भी कर रहा था। एक तो उसको खुद कुछ पसंद नहीं आ रहा था और ऊपर से नायला निदा फरहान की राय को वो अहमियत ही नहीं दे रही थी। फरहान आयला को ड्रेसेस उलट पुलट कर देखने में मसरूफ़ पाकर शॉप से बाहर निकला। उसने हाजिम को कॉल मिलाई और बुटीक का नाम बताकर फ़ौरन पहुंचने को कहा, क्योंकि इन ख़वातीन की अकल पर तो फरहान को कोई भरोसा नहीं था और शॉपिंग से मुतालिका ऐसे मसले हाजिम के एक मशवरे पर सॉल्व हो जाते थे। था तो वो एक शो डिज़ाइनर प्लस बिजनेसमैन, लेकिन शॉपिंग के मामलात में उसकी चॉइस को बहुत अहमियत दी जाती थी। अब हाजिम बुझे दिल के साथ मार्केट जाने लगा, क्योंकि फरहान ने उसे कह कर बुलाया था कि निदा चच्ची बुला रही है। वैसे तो फरहान की बात भी कम ही टालता था, लेकिन अगर उसे उसकी अम्मी का हवाला दे दिया जाए तो फिर वो बात मानना तो जैसे उस पर फ़र्ज़ हो जाता। थोड़ी देर बाद हाजिम उस बुटीक में था जहां आयला साहिबा अब तक मुख्तलिफ ड्रेसेस में कीड़े निकालने में मशगूल थी। फरहान उसे लेकर आयला के पास आया। आयला का मूड एकदम बदल गया। थोड़ी देर पहले उसे हाजिम को परेशान करके जो अफसोस और मलाल हो रहा था, वो हाजिम की सड़ी हुई और दुख भरी शक्ल देखकर अंदर तक सरशार कर गया। इसलिए अब वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर कपड़ों के मुआयने कर रही थी और हाजिम उसकी मुस्कुराहट देखकर मज़ीद जल भुन रहा था। तुम यहाँ क्यों आए हो? आयला ने उसे पूछा। हाजिम ने फरहान की तरफ देखकर आयला के सवाल का जवाब तलब किया। मैंने बुलाया इसे, तुम्हें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि क्या लेना है और दो घंटे से यहाँ से वहाँ फिरा फिरा कर मेरी चटनी बना दी। अब तुम चुप करके खड़ी रहो और जो भी जोड़ा हाजिम सिलेक्ट करे चुपचाप वही पैक करवाना, समझी? फरहान जो आयला की हरकतों पर काफ़ी देर से भरा बैठा था, मौका मिलने पर अच्छा खासा सुनाने लगा। आयला को फरहान की तपी हुई शक्ल देखकर बुरी तरह हंसी आई और वो उसके अल्फाज की सख्ती भुलाए उसकी शक्ल देखकर पेट पकड़कर हंस रही थी। कुछ हंसी तो उसे हाजिम की उजड़े आशिकों वाली शक्ल देखकर भी आ रही थी, जिसको बाहर निकालने का मौका उसे फरहान की वजह से मिला। अब ये दांत किस खुशी में निकल रहे? एक सूट तक तो पसंद करना नहीं आता, बस दांत निकलवा लो तुमसे। फरहान का पारा अभी भी हाई था। भाई आप इतनी देर से जिच हो रहे थे, मुझे बता देते, मैं ज़रा जल्दी कुछ पसंद कर लेती। आयला ने बमुश्किल अपनी हंसी को ब्रेक लगाते हुए कहा, मेरा दिमाग नहीं ख़राब जो मैं तुम्हें जल्दी करने को कहता, वरना तुम सारा मलबा मुझ पर डाल कर कल फिर से चेंज कराने लाती और मेरे कल के चार कीमती घंटे ज़ाया हो जाते।
फरहान आयला को उसकी पुरानी आदत अच्छे से याद दिलाई। फरहान और आयला चुप हुए तो हाजिम हाथ में एक रोज़ गोल्ड कलर की इंतहाई खूबसूरत मैक्सी ब्राइडल मैक्सी फ्रॉक लिए उन दोनों के अपनी तरफ मुतवज्जह होने का इंतज़ार कर रहा था। आयला ने उसकी तरफ देखा तो लपक कर उसके हाथ से वो मैक्सी ली और फटी फटी आंखें लिए सताइशी नज़रों से उसे देख रही थी। यकीनन वो मैक्सी उसे बेहद पसंद आई थी। आयला मैक्सी लिए फ़ौरन ड्राइंग रूम की तरफ गई और मैक्सी पहनकर बाहर आई तो हाजिम की नज़र जैसे पलटने से इनकारी हो गई। निदा चची और नायला ने भी हाजिम की पसंद को दाद दी और फरहान ने भी पहली मर्तबा बिल्कुल सच्ची तारीफ़ करके आयला का दिल खुश किया। अब वो वापस ड्रेस चेंज करके मैक्सी पैक करवा रही थी। हाजिम की तो जान ही निकली हुई थी उसे ऐसे किसी और के लिए खुश देखकर। हफ्ता गुजर चुका था, बेतहाशा मन्नतें कर चुका था और बारहा अपनी मोहब्बत का इजहार कर चुका था। अपनी इस मामूली सी गलती से कहीं बढ़कर वह एतराफ़ करता रहा और बार बार आयला से माफ़ी मांगता रहा, लेकिन इस वक्त सारी दुनिया उस पर जैसे तंग ही हो गई। किसी ने उसकी एक न सुनी। और रात को अपने बिस्तर पर लेटा आज सारे दिन के गुजरे वाक़यात अपने जहन में दोहरा रहा था। साथ ही आयला के निकाह के मुतालिक सोच सोच कर हलकान हो रहा था जो कि कल होना था। और फिर से उसे आज वाला वाक़या याद आया कि कैसे आयला हंस हंस कर असफर से बातें कर रही थी और हाजिम को शदीद इग्नोर कर रही थी। फिर उसे ताया ताई का प्रोटोकॉल याद आया जो वो असफर को दे रहे थे, जिसे देखकर हाजिम को पहली बार उससे सख्त नफरत, जलन, हसद महसूस हुई। दरअसल असफर अपनी फैमिली के साथ आज ही आ गया था, जबकि निकाह कल होना था। हाजिम ये सोच सोच कर कि आयला हमेशा के लिए कल किसी और की हो जाएगी, अपना आप ख़त्म होता महसूस कर रहा था। उसका ज़ब्त बेबसी की इंतहा पर था कि वो हिम्मत हार बैठा और फूट फूट कर रो दिया। उसने एक आखिरी कोशिश करने की ठानी। वो एक आखिरी इल्तिजा करना चाहता था और ये इल्तिजा वो किसी और के सामने नहीं बल्कि अपने रब के हुजूर पेश होकर करना चाहता था। सो अपनी जगह से उठा और वज़ू करके जाय नमाज बिछा कर चंद नफिल बराए हाजत अदा करने लगा। वक्त तकरीबन रात के दो बजे का था। अब वो हाथ उठाए अपनी गर्दन को झुकाकर अपनी नज़रें खाली हथेलियों पर जमाए अपनी अर्जियाँ अपने रब को सुनाने लगा। वो अपनी मोहब्बत को खोने के डर के ज़ेर असर ज़ारो कतार रो रहा था और जिन जिन अल्फाज में उसे अपने लिए मांग सकता था उसने तलब किया। न जाने उसके लाशऊर में एक यकीन था कि आयला उसकी है और कोई उसे हाजिम से नहीं छीन सकता। सुबह उठा तो सारे घर में काफ़ी गहमा गहमी थी, सब यहाँ से वहाँ भाग रहे थे। असल में वो सुबह नहीं बल्कि सवा दस बजे उठा था। घर में मज़ीद मेहमान भी थे। फरहान और असफर नाश्ते की टेबल पर बैठे ब्रेड एंड जैम के साथ इंसाफ कर रहे थे। हाजिम ने भी उन्हें ज्वाइन किया। बड़ी खिदमतें हो रही है बहनोई की। हाजिम ने खुद को लाख रोकने के बावजूद भी तंज करने लगा, अरे कहाँ भाई, अभी तक मौका ही नहीं मिला बहनोई की खिदमतें करने का। फरहान ने असफर को आंख मारते हुए कहा और साथ में दोनों ने फलक शिगाफ कहकहे लगाए जो हाजिम को एक आँख नहीं भा रहे थे। हाजिम ने अपने गुस्से और दुख को कंट्रोल करते हुए नाश्ते की तरफ अपनी तवज्जो मबज़ूल की।
वो ब्रेड की लास्ट बाइट ले रहा था कि आयला वहाँ से सामने से आकर खड़ी हुई। हाथ में बड़ा सा बैग था जिसमें गालिबन उसकी ब्राइडल मैक्सी, हील्स और ज्वेलरी वगैरह थी। उसने टेबल पर बैठे तमाम नफोस को सलाम किया और असफर की तरफ मुतवज्जह हुई। मैं रेडी हूँ, चलो मुझे ब्यूटी पार्लर छोड़ कर आओ, तुमने बोला था तुम लेकर जाओगे, आयला ने कदा से कहा। हाजिम की शक्ल के बिगड़े जाविये देखने वाले थे। फरहान की तो ये देख हंसी छूटने वाली थी कि उसने खुद पर कंट्रोल किया। ये क्या बात हुई, दूल्हा खुद ही छोड़ने जाएगा, दूल्हे ने खुद तैयार नहीं होना क्या? हाजिम फिर से जली भुनी फुप्पी बना हुआ था। मिस्टर हाजिम, दुल्हन की मर्जी, वो जिसके साथ भी जाए, आप कौन होते मुफ्त मशवरे देने वाले? और भला दूल्हे की क्या तैयारी होनी है, हाथ मुंह धोकर बस कपड़े ही तो चेंज करने होते, आयला ने तड़क कर जवाब दिया, जिस पर हाजिम ने उसे खा जाने वाली नज़रों से देखा। उसे आयला पर भी बेतहाशा गुस्सा आ रहा था क्योंकि इतने दिन से वो उसकी किसी बात को सीरियस नहीं ले रही थी और ना ही अपनी ज़िद से बाज आ रही थी, ना ही उसने हाजिम की किसी रिक्वेस्ट पर कोई कान धरे थे। एक दफ़ा तो उसका दिल किया कि आयला को किडनैप करके ज़बरदस्ती ही निकाह कर ले, लेकिन उसकी तरबियत और किरदार उसे इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा था कि वो कोई गलत रास्ता अपना कर अपनी ख्वाहिश पूरी करे। सो वो अब अपने दिल को किस्मत के लिखे पर राज़ी करने की कोशिशें कर रहा था। वो अपने कमरे में बंद होकर यहाँ से वहाँ टहल रहा था। कभी तो बार बार खुद को कूल डाउन करने की कोशिश करता क्योंकि आयला के ढीठ और ज़िद्दीपन पर उसे अभी तक गुस्सा आ रहा था, और कभी अपने बेहद बेबस होने का सोचकर बेसाख्ता रो देता। अभी भी वो टहल रहा था कि दरवाज़ा नॉक होने की आवाज़ सुनकर आगे बढ़ा। अपनी हथेली से आंखें रगड़ कर आंसू साफ किए, गहरी सांस अंदर की तरफ लेकर खुद को रिलैक्स किया और दरवाज़ा खोला। बाहर फरहान हाथ में एक ज़बरदस्त सा टू पीस लिए खड़ा था। उसने वो टू पीस हाजिम के हाथ में दिया और तैयार होने को कहा। चूँकि निकाह ज़ोहर की नमाज के फ़ौरन बाद होना था, इसलिए सब जल्द अज जल्द तैयार हो रहे थे। पर मैंने तो ये ड्रेस नहीं मंगवाया, ये मेरा नहीं है, हाजिम ने हैरत से ड्रेस देखते हुए कहा। उसकी आंखें अभी भी सुर्ख थी। जानता हूँ तुमने नहीं मंगवाया, लेकिन ये तो तुम्हारा ही है, आयला ने तुम्हारे लिए ऑर्डर किया था। फरहान ने उसकी हैरत कम करने की कोशिश की, लेकिन आयला ने मेरे लिए क्यों ऑर्डर किया? अब हाजिम मजीद सरप्राइज था। वो तुमने भी उसकी ड्रेस सिलेक्शन में हेल्प की थी ना, इसलिए उसने तुम्हारे लिए लिया था ताकि हिसाब बराबर हो जाए। फरहान ने आयला की कही हुई लाइन उसके सामने रट दी। बट फिर भी तुम ये सूट ले जाओ, मैं कुछ और पहन लूँगा। अब हासिम बाकायदा जिद करने लगा। ओ भाई, क्यों अपनी खुशियों का दुश्मन बना हुआ है, पहन ले ये सूट, फिर आयला को पार्लर से तूने पिक भी करना है, वहाँ वहाँ से सीधा हॉल में ड्रॉप करना। देख भाई, तेरे दिल की हालत मैं समझ सकता हूँ, एक आखिरी मौका है मेरी बहन को इम्प्रेस करने का, क्या पता अपना फैसला बदल ले। हाँ, फरहान ने एक आंख दबाते हुए हाजिम को शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, जबकि हाजिम को लगा कि वो उसकी बेबसी का मजाक उड़ा रहा है, इसलिए वो और गुस्से से अपनी आंखें बड़ी करता खा जाने वाली नज़रों से फरहान को घूर रहा था। ओ भाई, थोड़ा कहर कुछ देर बाद के लिए बचा कर रख ले, और हाँ, मैं मेहमानों और बाकी फैमिली को हॉल में ड्रॉप कर देता हूँ, और असफर ज़रा अपनी तैयारी में बिजी है, आयला की कॉल आई है कि वो रेडी हो चुकी है, इसलिए तुम उसे पिक कर लेना।
और जल्दी से हॉल पहुंचना, इसलिए आप जल्दी से रेडी हो जाओ। फरहान ने हाजिम के गुस्से को खातिर में लाए बगैर अपनी बात जारी रखी। ओ भाई, मैंने नहीं पिक करना उसे, तुम खुद जाकर ले आओ। अजीब भाई हो तुम, कभी होने वाले शोहर के साथ बहन को भेज रहे हो और कभी बहन के एक अदद उम्मीदवार को लाने के लिए कह रहे हो। ये सर्विसेज तुम्हें खुद देनी चाहिए, बेशरम इंसान। हाजिम ने फरहान के ढिठपन और ऐसी आला ज़र्फ़ी को देखकर खरी खरी सुनाई, जिसका फरहान की सेहत पर कोई असर होता दिखाई नहीं दिया। हाँ भाई, हूँ मैं बेशरम, पर मेरी शर्म बेशर्मी का कोई इलाज नहीं है, इसलिए चुपचाप तैयार हो और आयला को लेने जा। फरहान ने भी ठिठ होने के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए हाजिम को मज़ीद चलाया। इससे पहले कि हाजिम इनकार का कोई और जवाब पेश करता, उसकी अम्मी वहाँ आ गई। फरहान बेटा, तुमने अभी तक हाजिम को उसके कपड़े नहीं दिए, जल्दी दो उसको और नीचे चलो, सब तुम्हारा वेट कर रहे हैं, पहले इतनी देर हो चुकी है। उन्होंने फरहान के हाथ में ड्रेस देखते हुए, जो हाजिम उसे वापस थमा चुका था, अजलत में कहा। फरहान वो ड्रेस हाजिम के हाथ में दोबारा से थमा कर जल्दी से खिसक गया। बेटा तुम भी ज़रा जल्दी रेडी हो जाओ, आयला को पिक भी करना है तुमने, वो कब से इंतज़ार कर रही है, उसे जल्दी से लेकर हॉल पहुंचो। निदा उसे ऑर्डर देती वहां से चली गई। हाजिम तन तनाता हुआ वॉशरूम में घुसा और शॉवर लेकर ड्रेस चेंज किया। वो हालांकि बिल्कुल दिल से तैयार नहीं हुआ था, मगर फिर भी उसकी फाइनल लुक ऐसी थी कि देखने वालों के जज्बात मुश्तइल कर देती। बिलाशुबा बेतहाशा हसीन लग रहा था। वो कार की कीज़ उठाए रूम से बाहर निकल गया। वो पार्लर पहुंचा तो वहां तैयार हुई आयला क़यामत ढाई थी। वो वहां एक सोफे पर बैठी थी। हाजिम उसके करीब गया और अपनी नाराज़ नज़रों से उसका भरपूर जायज़ा ले रहा था। दिल था कि फिर से बेलगाम दौड़ने लगा। इस पर दोनों की हालत ऐसी ही थी। आयला अपनी जगह से खड़ी हुई और दोनों एक दूसरे की नज़रों में Be Sakhta अपनी अपनी मोहब्बत की कहानी सुनाते गए। एक सहर था कि जिसने दोनों को मजबूती से जकड़ लिया। ये सहर तब टूटा कि जब आयला ने पज़ल होकर अपनी नज़रें नीचे की। हाजिम की हार्ट बीट भी फिर से उसकी सदा पर बेतरतीब हुई। इससे पहले कि वो अपना कंट्रोल खोकर कोई गुस्ताखी करता, उसने अपनी नज़रें आयला से हटाकर उसे चलने को कहा। आयला इस बात में सर हिलाती उसके साथ उसका हाथ पकड़कर चलने लगी। आयला के नरम हाथों का लम्स उसे अजीब सा एहसास बख्श रहा था। वो बेक वक्त उसके अंदाज से अपनाइयत और अजनबियत महसूस कर रहा था। हाजिम ने जवाब तलब नज़रों से आयला और यकजा हाथों को देखा। वो मैं हाई हील में कंफर्टेबल नहीं रहती ना, इसलिए बैलेंस नहीं हो पा रहा सही से, इसलिए अपने हाथ का सहारा लेने दो मुझे। आयला ने उसकी नज़रों का मफहूम पाकर जवाब दिया। हाजिम ने उसकी बात समझते हुए मजबूती से अपना हाथ थामे आगे बढ़ गया। वो दोनों कार में बैठ चुके थे। आयला आज भी फ्रंट सीट पर उसके साथ बैठी थी। हाजिम अभी भी शिकवा कुना नज़रों से उसके दिल पर वार कर रहा था। तुमने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, क्या था जो तुम मुझे माफ़ कर देती। वो अपनी तरफ से एक भरपूर शिकायत करता गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। I think तुमने कुछ ऐसा नहीं किया जिसके लिए तुम्हें माफ़ी की ज़रूरत हो, और मैंने भी तुम्हारे साथ कुछ बुरा नहीं किया जिसके लिए तुम मुझसे शिकायत करते फिरे। आयला ने चेहरे पर मासूमियत भरे अनजान होने के तासुरात पैदा करते हुए पुरसोच अंदाज में कहा, ओह रियली, ये तुमने तंज करने का और मुकरने का कोई नया तरीका ढूंढा है? हाजिम ने तपकर कहा, मैं तंज नहीं कर रही। आई I mean mean, वो बात जिसके लिए तुमने एक हफ़्ते से माफ़िया मांग मांग कर मेरे काम मेरे कान पकाए हुए हैं, उसमें माफ़ी मांगने की कोई तुक ही नहीं बनती। अब इतने इतने से मजाक तो कज़िन्स में होते रहते हैं, इसलिए मैंने तुम्हें माफ़ नहीं किया, क्योंकि इस बात के लिए मेरे लिहाज से तो माफ़ी मांगना बनता ही नहीं। ही ही आयला ने अपने दांत निकालते अपनी एक बिल्कुल ही नई लॉजिक हाजिम के सामने पेश की। हाजिम के कान तक गुस्से से सुर्ख हो चुके थे। ये बात तुम मुझे अब बता रही हो? तुम्हें शर्म नहीं आती? एक हफ़्ते से इस बात पर तुम मुझसे तिगनी का नाच नचवा रही हो। ओह मिस्टर, मैंने तुम्हें दावत नहीं दी थी कि तुम मेरे तरले करो। अब चुपचाप कार ड्राइव करो और मेरा मूड ख़राब मत करो। और ख़बरदार मेरे निकाह के हवाले से कोई बात की तो। ये मेरा पर्सनल मैटर है, मेरी मर्ज़ी मैं किसी से भी करूँ। आयला ने हाजिम को चुप कराने की अपनी सी कोशिश की। ये भी खूब कही तुमने कि तुम्हारा पर्सनल मैटर है, और यहाँ जो मेरे दिन रात मेरे लिए अजाब बने हुए हैं उनका क्या? आयला, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कि तुम्हें वो अजियत मिले जिससे मैं गुजरा हूँ, वो भी तुम्हारे लिए, हाजिम ने इंतहाई करब से कहा। आयला हाजिम के चेहरे पर दर्द देखकर महसूस हुई, अपने बेहद खुशनसीब होने का यकीन किया और साथ में इस बात पर दिल ही दिल में अल्लाह का ढेरों शुक्र अदा किया कि उसने कैसा प्यार करने वाला शख्स उसके नसीब में लिखा है। आमीन। और तुम भी हौसला रखो, तुम्हें तुम्हारे सब्र का सिला ज़रूर मिलेगा। आयला ने शरारत से हाजिम की तरफ देखकर कहा। वो उसके चेहरे पर छाए इन शरीर तासुरात का मतलब नहीं समझ पाया। वो लोग हॉल पहुंच चुके थे और हमारे इस बुद्धू से हाजिम का दिल आयला को खोने के खौफ से धक धक कर रहा था। यकीनन इस बार इसने अपने नाम के मतलब यानी होशियार और दाना होने का कोई मुजाहरा नहीं किया। एक घर में रहते उसे अपने खिलाफ होने वाली साजिशों की भनक भी नहीं पड़ी। और एक ये आयला है कि जिसने हाजिम के बन बताए ही उसके अंदर तक के राज जान लिए, उसकी सोचें तक पढ़ ली। हाजिम कार से निकलकर दूसरी साइड पर आया। आयला की कार से निकलने में मदद की, क्योंकि ड्रेस ज़रा ज़्यादा ही हैवी था और उसे खुद से निकलने में मुश्किल हो रही थी। फिर आयला वैसे उसका हाथ थामे चल रही थी कि एक ख्याल के तहत उसने अपना बाजू हाजिम के बाजू से लेकर क्रॉस किया और किसी बहुत ही लविंग कपल की तरह चलने लगी। हाजिम उसकी इन अजीब व गरीब हरकतों पर जितना हैरान होता उतना कम था। वो लोग हॉल में एंटर हुए तो सब हाथों में फूलों की प्लेटें लिए उन पर फूल निछावर कर रहे थे। इस मजमे में असफर भी शामिल था, जो मुस्कुराते हुए शरारत से हाजिम को देख रहा था। इधर उधर से आयला और हाजिम के कज़िन्स और आयला की फ्रेंड्स की हुटिंग का शोर भी बुलंद हो रहा था। हाजिम बेहद हैरान हुआ। उसके लिए निकाह के पेपर पर साइन करते वक्त यकीन करना मुश्किल हो रहा था कि उसकी हर दुआ ऐसे भी कबूल हो सकती है। वो दिल से अल्लाह का शुक्रगुजार था कि आयला हमेशा के लिए उसकी हो गई। और तो और उसे सबका ये सरप्राइज़ भी बहुत पसंद आया। जो भी था, आयला ने उसे बहुत सताया था, इसलिए उसकी एक क्लास लेना तो बनता था। इसलिए उसने निकाह के बाद आयला को बहुत इग्नोर किया। सारे फ़ोटो सेशन में भी फोटोग्राफर के कहने के अलावा उसने एक दफ़ा भी आयला की तरफ नहीं देखा। आयला बस अपनी यूं नज़रअंदाज होने पर जली भुनी बैठी थी। थोड़ी देर पहले वाली एक्साइटमेंट अब गुस्से में बदल गई थी। सारे मेहमान भी जा चुके थे। घर वापस आने के बाद भी हाजिम ने उसे कोई लिफ्ट नहीं करवाई, बल्कि उसे वहीं हॉल में छोड़कर खुद अकेला ही घर वापस आ गया। आयला का तो बस नहीं चल रहा था कि वो हाजिम का कलेजा निकाल कर चबा डाले। वो सब तकरीबन शाम को घर पहुँचे। हाजिम ने घर आते ही सबसे पहले चेंज करके शुक्राने के नफिल अदा किए और फिर घर से बाहर अपने दोस्तों को ट्रीट देने निकल गया, क्योंकि थोड़ी देर पहले वाले निकाह की पिक्चर्स वो अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर अपलोड करने की गलती कर चुका था, जिस पर उसके दोस्तों ने मुबारकबाद के साथ साथ ट्रीट की फरमाइश कर करके दिमाग चाट लिया था। यहाँ आयला हाजिम का अपने पास आने का इंतज़ार कर रही थी ताकि वो उसके ऐसे इग्नोर करने पर उसका सर फाड़ सके, पर हाजिम मियाँ कहाँ हाथ आने वाले थे। हाजिम तो ग्यारह बजे घर वापस आया। वो अम्मी को कह कर गया था कि उसका रात के खाने पर वेट ना किया जाए, क्योंकि वो दोस्तों के साथ बाहर से ही डिनर करके आएगा, इसलिए अम्मी समेत सब सो रहे थे और वो सीधा अपने रूम में गया। हाथ मुंह धोकर फ्रेश हुआ और आकर बेड पर लेट गया। उसे ऐसे लेटे कुछ ही देर हुई थी कि उसने सोचा क्यों ना एक हाज़री आयला बेगम, अब तो वो उसकी बेगम ही थी, के पास लगा ली जाए। ख्याल आते उठा, टाइम देखा तो पौने बारह हो रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए आयला के रूम की तरफ बढ़ा। उसके रूम की तरफ गया तो दरवाज़ा खुला, लाइट्स ऑन थी। आयला यहाँ से वहाँ नाक मुंह फुलाए अपने रूम में ही टहल रही थी। हाजिम आराम से रूम में गया और दरवाज़ा अंदर से लॉक कर लिया। आयला का तो उसे देखकर पारा ही चढ़ गया, गोया वो उसके ही आने का इंतज़ार कर रही थी और जैसे उसे यकीन था उसके आने का। अब क्यों आए हो यहाँ, हैं बताओ, और इतरा क्यों रहे हो इतना? तीन दफ़ा कबूल है क्या बोल दिया, तुम्हारे तो मिजाज ही नहीं मिल रहे। आयला ने हाजिम को देखते अपना सारा गुस्सा निकाला। उसने ये सब कहते हुए अपना लहजा सख्त और आवाज़ धीमी रखी थी। वो हर लफ्ज़ खूब चबा चबा कर बोल रही थी, जबकि हाजिम उसकी हालत से बहुत महसूस हो रहा था। बस इतनी सी देर का नज़रअंदाज होना बर्दाश्त नहीं हो रहा, और मैंने जो पूरा हफ्ता तुम समेत सारी फैमिली का ये रवैया बर्दाश्त किया वो तो किसी खाते में नहीं है ना। हाजिम ने भी उसी की तरह निस्बतन ठंडे लहजे में उससे जवाब दिया। तो क्या हुआ जो तुमने थोड़ा बर्दाश्त कर लिया? लोग तो पता नहीं क्या क्या बर्दाश्त करके शिकवा तक नहीं करते, और एक तुम हो कब से एक हफ्ते के रोने रोए जा रहे हो। तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए कि जो तुम चाहते थे वो हो गया। और बाय the way, तुम इस वक्त मेरे रूम में क्या कर रहे हो? आयला अपनी असली टोन में वापस आती आराम से करी थी। पहली बात तो यह कि मैं रोना नहीं रो रहा, तुम्हारी बातों का जवाब दे रहा था, और दूसरा यह कि मैं शुक्र अदा कर चुका हूँ और आइंदा भी करता रहूँगा, और तीसरा यह कि मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपनी बेगम से ज़रा अच्छी से सुलह कर लूँ, कुछ अपनी ज़ोजा मोहतरमा की सुनूँ, कुछ अपनी सुनाऊँ। ये तीसरी बात उसने आयला के करीब आते हुए खास रोमांटिक अंदाज में कही। आयला पीछे होती वो करीब आता गया। आखिर पीछे दीवार आ गई और आयला दीवार से जा लगी। हाजिम ने दोनों बाजू दीवार पर उसके दाएं बाएं रख कर फरार का रास्ता बंद किया। जो रोमांस का कीड़ा तुम्हारे अंदर सर उठा रहा है ना, इसको फ़ौरन मार दो, वरना तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। आयला ने अपनी लड़खड़ाती आवाज़ में कमज़ोर सी धमकी दी। उसका सारा कॉन्फिडेंस भाप बनकर उड़ गया। उसका घबराया चेहरा हाजिम को बहुत मज़ा दे रहा था। नहीं, आलू डार्लिंग, ये कीड़ा तो ताहयात मुझ में ज़िंदा रहेगा। हाजिम ने अपना चेहरा उसके चेहरे के करीब लाते हुए कहा। ये आलू डार्लिंग क्या होता है? आयला धीमे से गुस्से में बोली। उसे अपना ये ना, नया नाम बिल्कुल पसंद आया था। तुम हो आज से मेरी आलू डार्लिंग, और ज़्यादा रेसिस्ट किया ना। नहीं करती रेसिस्ट, लेकिन तुम मुझसे ज़रा दूर होकर मुझसे बात करो ना, आयला ने हार मानते हुए कहा। वाह, तुम तो बहुत अच्छी बच्ची बन गई हो, सारी बातें मानने लगी हो। चलो शाबाश, अब जल्दी से मेरे गाल पर एक किस करके प्रॉपर सुलह करो, वरना फिर जो कुछ होगा उसकी जिम्मेदार होगी। हाजिम ने अच्छी तरह से आयला को डराया, धमकाया और अपना गाल सामने किया। आयला ने भी फ़ौरन अपनी जान छुड़ाने की कोशिश की। हाजिम भी उसे मज़ीद तंग करने का इरादा तर्क करके पीछे हुआ। उसने इस शर्माई हुई आयमा को मुस्कुराकर thanks कहा और जेब से एक अंगूठी निकाल कर उसे पहनाई। एक मोहब्बत और एहतराम से भरपूर गुड नाइट कहकर जाने लगा। लिसन, आयला की आवाज़ पर वो दोबारा मुड़ा। तुम्हारा भी बहुत बहुत शुक्रिया और सॉरी भी, मैंने बहुत तंग किया है ना अब अब तक। आयला ने नज़रें झुका कर इंतहाई नरमी से कहा। Thanks तक तो ठीक था, बट सॉरी की ज़रूरत नहीं, हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा और फिर से गुड नाइट कहता बाहर निकल गया। अब दोनों की ताहयात खुशियाँ उनकी मुंतज़र थी। अल्लाह सबको ऐसी हंसती मुस्कुराती ज़िंदगी अता करे, आमीन। इसी के साथ हमारी नॉवेल का इख्तिताम होता है। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।